हेलो क्लास, कैसे हैं आप लोग? तो आज के टॉपिक में हमारा मेन पॉइंट है शहरों में माल के आवाजाही पे बात करेंगे, movement of goods in city के ऊपर। इस टॉपिक में हम ये बात करने वाले हैं कि जो मेसोपोटामिया है, मेसोपोटामिया के अलग-अलग हिस्सों में आवाजाही के लिए, लेन देन के लिए या ट्रांसपोर्ट के लिए किन-किन चीज़ों का इस्तेमाल किया गया और किन-किन चीज़ों को बाहर से मंगाया गया, कौन से देशों से मंगाया गया, इन सभी के बारे में आइए विस्तार से बात करते हैं। कहता है मेसोपोटामिया के दक्षिणी भाग खाद्य पदार्थ में संपन्न था। तो दक्षिणी भाग खाद्य पदार्थ में संपन्न क्यों था? आपको मैंने बताया था कि जो दजला और फरात नदी जब ऊपर से नीचे की ओर आया करती थी तो उसके जितने भी ट्रिब्यूटरीज थी, तो ट्रिब्यूटरीज के आसपास के इलाके में बड़ी मात्रा में एग्रीकल्चर प्रोडक्शन बड़ी मात्रा में हुआ करता था, इसलिए यहाँ पर खाद्य पदार्थ ज्यादा मात्रा में हुआ करते थे और ये संपन्न थे। लेकिन खनिज पदार्थ का अभाव था। अब यहाँ पर जो हम कहते हैं ना मिनरल्स, तो ये मिनरल्स यहाँ पर पाए नहीं जाया करते थे, लेकिन इसे बाहर से मंगाया गया। तो हमने इसे जो मंगाने का काम किया है वो ईरान, तुर्की और खाड़ी पार से खनिज पदार्थ को मंगाने का काम किया गया है। यहाँ पर जो क्वेश्चन आया है वो ये क्वेश्चन आया है कि मेसोपोटामिया के अंदर, मेसोपोटामिया के अंदर खनिज पदार्थों को कहाँ से मंगाया गया है? तो यह मंगाया गया है हमारे पास ईरान से मंगाया गया है, टर्की से मंगाया गया है और अक्रॉस द गल्फ कंट्री से मंगाया गया है। कहता है मेसोपोटामिया के दक्षिणी भाग में कौन-कौन से चीजों की खेती की जाती थी? तो खजूर, पॉपुलर के पेड़ की लकड़ी, जिसका उपयोग यहाँ पर नाव को बनाने के लिए किया गया था या होता था। तो यहाँ से ये भी क्वेश्चन आया हुआ है कि मेसोपोटामिया के अंदर, मेसोपोटामिया के अंदर नाव को बनाने के लिए किस लकड़ी का इस्तेमाल किया गया है? तो पॉपुलर पेड़ की लकड़ी का इस्तेमाल किया गया है। कहता है प्राचीन काल के लोग विभिन्न प्रकार के वस्तु जैसे लकड़ी, तांबा, रांगा, सोना, चांदी, सीपी और विभिन्न प्रकार के पत्थर को तुर्की, ईरान और खाड़ी पार के देशों से मंगाया गया। तो हमने इन देशों से किन-किन चीजों को मंगाया? <clears throat> मतलब हमने पत्थर को तुर्की, ईरान और खाड़ी पार के देशों से मंगाया। तो तुर्की, ईरान और खाड़ी पार के देशों से हमने क्या-क्या मंगाया? लकड़ी, तांबा, रांगा, सोना, चांदी, सीपी और कई प्रकार के पत्थरों को मंगाया गया बाहरी देशों से। कहता है मेसोपोटामिया के लोग दूर व्यापार के लिए कपड़ा और कृषि उत्पादन का निर्यात करते थे। मतलब ये लोग अपने यहाँ से कपड़े को और कृषि के बनाए गए उत्पाद को, जैसे कि घी हो गया, दूध हो गया या फिर कुछ और चीजें हो गई, इन लोगों को ये व्यापार में इस्तेमाल किया करते थे, जिसके लिए मेसोपोटामिया के दक्षिण के लोग सामाजिक संगठन की स्थापना किया करते थे। तो मैंने आपको बताया था कि सामाजिक संगठन की स्थापना कई सारे चीजों को पूरा करने के लिए किया गया था।
जिसमें हमारे पास था अन्न भंडार का समापन, वितरण और इकट्ठा या भंडारण करने के बारे में बताया गया था। कहता है शहरी विकास के लिए यहाँ पर शिल्प, व्यापार और सेवा के साथ साथ कुशल परिवहन बहुत महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि किसी भी शहर का विकास उसके रहने वाले लोगों के स्किल पे डिपेंड करता है, उनके शिल्प पे डिपेंड करता है, उनके व्यापार पे डिपेंड करता है कि वो कहाँ से व्यापार करते हैं और किस मूल्य की वस्तु का व्यापार करते हैं। जितनी ज़्यादा वो अधिक मूल्य की वस्तु का व्यापार करेंगे, उतना ही ज़्यादा उस शहर का ज़्यादा विकास होगा। और देखा ये भी जाता है कि उस देश में सेवा क्षेत्र का किस प्रकार का योगदान है। और ये सभी के सभी डिपेंड करते हैं हमारे बेहतर परिवहन के ऊपर डिपेंड करता है, अर्थात स्किल हमारे पास ट्रांसपोर्ट के ऊपर बात करता है, एफिशिएंट ट्रांसपोर्ट के ऊपर। तो मेसोपोटामिया में शहरों में परिवहन के लिए किन किन चीज़ों का इस्तेमाल किया गया? तो मेसोपोटामिया के शहरों में परिवहन के लिए भारवाही पशुओं का उपयोग किया गया। मतलब यहाँ पर बड़ी मात्रा में कुछ गधों का, खच्चरों का, घोड़े का इस्तेमाल किया गया और बैलगाड़ी का भी इस्तेमाल किया गया। इसके साथ साथ यहाँ पर जल मार्ग और नहर परिवहन का भी उपयोग किया गया। तो यहाँ पर एक्सपोर्ट, इंपोर्ट या परिवहन के लिए, ट्रांसपोर्ट के लिए तीन चीज़ों का इस्तेमाल किया गया। पहले जानवरों का इस्तेमाल किया गया, दूसरा बैलगाड़ी का इस्तेमाल किया गया और तीसरा आपका वाटर ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल किया गया। कहता है जानवरों के माध्यम से होने वाले व्यापार में आने वाले अधिक खर्च और रख रखाव के कारण जल मार्ग का उपयोग किया गया। क्योंकि जब हम जानवरों को रखते हैं तो उन्हें खाना खिलाना, पिलाना, रखना, धोना, नहाना, उनके ऊपर बहुत बड़ी मात्रा में खर्च हुआ करता था। इसीलिए ज़्यादातर लोगों ने अपने जानवरों को हटा दिए और हटा करके उन लोगों के द्वारा जल मार्ग का बहुत बड़े मात्रा में व्यापार करने के लिए या परिवहन के लिए इस्तेमाल किया गया। क्योंकि जल मार्ग प्राकृतिक जल धारा में बटी होती है, जिसके कारण यह बस्तियों के बीच से परिवहन करने के लिए आसान होती है। जल परिवहन के तौर पर मारी नगर का विकास हुआ। तो आपके लिए क्वेश्चन ये भी बनता है कि मारी नगर का विकास किस बेसिस पर होता है? तो जल परिवहन के तौर पर होता है। और ये जो मारी नगर है वह फरात नदी के किनारे फैला हुआ है। किस नदी के किनारे? फरात नदी के किनारे फैला हुआ है। फरात नदी मेसोपोटामिया में उन दिनों विश्व व्यापार के लिए विख्यात थी। तो यहाँ से आपका वन वर्ड का एमसीक्यू यहाँ से पूछ लिया जाता है कि जल परिवहन के लिए, जल परिवहन के लिए, जल परिवहन के लिए किस नदी का इस्तेमाल किया गया? तो फरात नदी का इस्तेमाल किया गया। और जल परिवहन के तौर पर किस नगर का विकास हुआ? तो मारी नगर का विकास हुआ। मारी नगर का विकास हुआ। फरात नदी, फरात नदी इस समय किस लिए विख्यात था या प्रसिद्ध था? तो विश्व व्यापार के लिए प्रसिद्ध था। किसके लिए? विश्व व्यापार के लिए फेमस था। तो ये तो थे हमारे टॉपिक इसके बारे में कि मेसोपोटामिया के अंदर, मेसोपोटामिया के अंदर ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम किस प्रकार का था, उसके क्या प्रभाव पड़े, किस प्रकार के प्रभाव पड़े, कैसे कैसे उसके अंदर डेवलपमेंट हुए, कौन कौन से काम किए गए। ऐसे क्वेश्चन यदि आपके आते हैं तो आप यहाँ से आसानी से इसे बना सकते हैं। इस टॉपिक में हम यहीं तक बात करते हैं। नए टॉपिक में बात करेंगे मेसोपोटामिया कला का विकास अर्थात लेखन कला का विकास बात करेंगे। आज के लिए इतना ही।